मेरी बात शुरू करने से पहले मैं तीन बार भारत माता की जैका जैकारा भुलवाऊंगा मेरा आप सबसे आगरह है कि दोनों हाथ उपर करके मुठी बंद करके पूरी ताकत से सीमा पर जो हमारे जवान तहिनाथ है उन तक आपकी आवाज पहुंचने चाहिए मैं तीन बार जैकारा भुलवाऊंगा पराक्रमी भारत के लिए भारत माता की विजई भारत के लिए भारत माता की वीर जवानों के लिए भारत माता की उत्तर प्रदेश के राजपाल स्रिमान राम नाईग जी उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाच जी मंत्री परिशद में मेरे सहयोगी स्रिमान विकेसी जी सत्तिपाल सी जी यूपी सरकार में मंत्री स्रिमान सुरेश खन्ना जी नंद गोपाल जी अतुल गर्ग जी सौंसन में मेरे साथी प्रदेश भारतिय जनत्ता पार्टी के अध्यक्ष्य सिमान महेंगर जी पांडे स्रिविजेपाल सी तोमर स्रियानी लगरवाल उत्तर प्रदेश के विधायगण और बहुत बड़ी संख्या में पदारे हुए सभी उत्साही नवजवानों, भाईयों और बेहनों आज का दिवस उत्तर प्रदेश के लिए बहुत महत्वपूर्ण है आज मैंने प्रातर पुर्वी उत्तर प्रदेश से शुरू किया वहां से लेकर के मध्य उपी और अब पश्चिम उपी में याने पूरे उत्तर प्रदेश के विकास से जुड़े हजारों करोड के प्रदेश का लोकारपन और सिलान्यास आज मुझे करने का आउसर मिला है हाईवे, एरवे, हाउसिंग, सीवेज, सिक्षा से जुड़ी तीस हजार करोड रुपे से अधीक के प्रोजेक्स और लोकारपन के सलान्यास किया गया है इसके अलावा, आज, प्रियेम स्रमयोगी मांदन योजना, प्रदान मंत्री आवास योजना सही, अनेक योजनाओं के लाभार्थियों को भी प्रमान पत्रत दिये गया है इसके लिए मैं सभी लाभार्थियों को बहुत-बहुत बढ़ाई देता हूँ साथियों आप भली भाती जानते हैं कि पहली जो सरकारे थी, उनके शासनकान में गाजियाबाद और पस्टी में उत्तरपनेश की पहचान किन कारणों से होती थी आज गाजियाबाद की पहचान तीन सी से होती है पहला सी है कनेक्टिविटी, रेल कनेक्टिविटी, मेट्रो ट्रेंज से हो, हवाई कनेक्टिविटी, हिंडन एरपोर्ट से हो या फिर इस्टन परिफेरल एक्ष्प्रेस बे के माध्यम से वर्ल्ड क्लास रोड कनेक्टिविटी, गाजियाबाद में ट्रांस्पोर्ट का आधुनिक इंफार्ट्रेक्टर विश्चित हो, इस भी प्रकार का दूसरा सी याने क्लिनलीनेश, हाली में रास्त्रिय स्वच्छता सर्वेक्षन के रेंकिंग में गाजियाबाद देश में 13 वास्तान पर पहुँच गया है यही गाजियाबाद दो साल पहले, यानी 2017 में 351 नमबर पे था 351 से जंप लगा करके आप 13 नमबर पर पहुँच गए हैं, इसकी क्रेडिट सबसे पहले आप सबको जाती है गाजियाबाद के नागरिकों को जाती है, यह साबित करता है कि स्वच्छता के मामले में गाजियाबाद के नागरिकों ने अभुद पुर्व काम किया है 37 रासी है कैपिटल, यानी यहां के उद्यमियों की मेहनत और परिश्रम की, यह उनके परिश्रम की कैपिटल जिसने इस छेत्र को पूरे उत्तरप्रदेश का बिजनेस हब बना दिया है इतने कम समय में, इतने बड़े बडलाव के लिए, ट्रांस्फॉर्मेशन के लिए मैं योगी जी को, जीला प्रसाशन की पूरी टीम को बहुत बहुत बदहाई देता हूँ साथियों गाजियाबाद की कनेक्टिमिटी को विस्तार देने के लिए आज दो बड़े और आधुनिक प्रोजेस का लोकारपन किया गया है थोड़ी देर पहले हिंडन एरबेस से सिविल टर्मिनल का उद्धारन किया गया है यहां से मैं शहीद स्थल जाऊंगा और वहां से दिलसाथ गार्डन तक जाने वाली मेट्रों को हरी जंडी दिखाऊंगा अब तक गाजियाबाद के हिंडन की पहचान देश की वायुशक्ति के महत्पूर्ण सेंटर के रुप में होतो हो थी आज से सामान्य सेवा के लिए भी एरपोर्ट टर्मिलर बनकर तयार है अब गाजियाबाद के लोगों को दूसरे सहर जाने के लिए दिल्ली जाने की आवशक्ता कम पड़ेगी अच्छी बात ये भी है कि इस एरपोर्ट को उड़ान योजना से जोड़ा गया है यानि कम तूरी की फ्लाइट अब यहाँ से भी मिला करेगी हवाई चपल पहनने वाला मेरा साती भी यहाँ से बहुती कम कीमत में हवाई सफर कर पाएगा सात्यों हिंडन एरपोर्ट का नया टर्मिनल इस बात का भी उदारन है कि हमारी सरकार कितनी तेज गती से कार्य कर रही है सिर्म नव दस महिने पहले ही इस टर्मिनल का विचार आया था और इतने कम समय में इसका निर्माण कार्य पूरा हो गया इससे पहले प्रयाग राज में भी नया एरपोर्ट टर्मिनल सिर्फ ग्यारा महिने में बना था योजनाओं की ऐसी ही तेज गती से देश की प्रगती संबव है भाई और बहनों दिल्ली NCR की एक बड़ी समस्या रही है जाम और प्रदूशन दिलसाथ गाणन तक मैट्रों का विस्तार होने से अब आप लोगों को थोड़ी राहत मिलेगी अब आपको दिल्ली, नौएडा और गुरुगराम में अपने दफ्तर जाने के लिए युवा साथियों को कॉलेज जाने के लिए भीशन जाम से बचने का विकब मिल चुका है वरना आप सभी की ये सिकायत रहती थी कि 8-9 गंटे दफ्तर में बित्ते हैं और 2-3 गंटे सफर में अब सफर की सफरिंग निश्चित तोर पर कम होने वाली है आप अपनी गाड़ी को कुछ आराम दे सकते हैं और मेट्रो का इस्तेमाल कर आराम से बिना किसी किंता के दफ्तर जा सकते हैं साच्यों देश में नेग जर्नलेशन अर्बन इंपास्टर को नया आयाम देते हुए आज दिल्ली, गाजियाबाद, मेरट, रीजनल रेपिट ट्रांजिस सिस्टिप का सलान्यास किया गया तीस हजार करोर रुप्य की लागत से बन रहा है ये देश का पहला आरार्टी एस होगा इसमें रेपिट, रेल और मेट्रो दोनों ही ट्रेने चलेगी इस आरार्टी एस के पुरा होने के पाथ, दिल्ली से मेरट की दूरी सिर्फ एक गंटे की रह जाएगी ऐसी ही एक और आजुनिक भवस्ता, इंटीग्रेटेड ट्राफिक मेनेजमेंट सिस्टिम का सलान्यास भी किया गया यह सिस्टिम, स्पीड वायलेस एंट पब्लिक एड्रेस सिस्टिम, ट्राफिक सिवर सबेलास, केमेरा जैसी आतेंट आधुनिक तक्निक से लेस है इससे यहां की ट्राफिक की मबस्ता को सुधारने में बहुत मदद मिलेगी भाई और भेनो, सड़क, याता यात को आधुनिक बनाने के लिए भी नौर्जन, परिफेलर, मास्टल प्रांग रोड और आउटर, निंग रोड का सिलान ने आसाज किया गया है जब ये प्रोजेक्ट पुरे हो जाएंगे, तब दिल्ली से आने वाली गाड़ियों को गाजियाबाद सहर में एंट्री की जरुवत नहीं रहेगी इससे यहां के ट्राफिक पर दबाव कम हो जाएगा साथियों गाजियाबाद की कनेक्टिमिटी को आधूरिक बनाने वाले ये सारे प्रोजेक्ट आप सभी के जीवन गोत व सुखम बनाए गई साथ में यहां नए उद्यमों के लिए भी नए अवसर पैदा करेंगे इनसे आसपास के गाउं में रहने वाले किसानों के लिए भी अपने दूज, सबजी, अनाज, जैसी तमाम चीजों को दिल्ली NCR के अलग-अलग जगों पक पहुँचाने में ज़्यादा सुविदा होगी साथियों मद्यमबर की आशाओ, आकांशाओ के अनुरूप देश के शेहरों में, उत्तरप्र देश के शेहरों में इस प्रकार का इंफास्टर विक्सित करने के लिए हमारी सरकार पुनी निश्चा के साथ काम कर रही है मैट्रो हो, RRTS हो, रिंग रोड हो देश भर के शेहरों के आने वाले दिसकों के लिए हम तैयार कर रहे हैं आज ही लखनव, आगरा, गाजियाबाद तीन मैट्रो प्रोजेक का लोकारपड़ा और सिलान्यास हो रहा है कल नौएड़ा में मैट्रो के नए रूट का लोकारपड़ किया जाएगा कल नाथपूर मैट्रो की भी शुरुआद हुई है इसी अपते हम दाबाद मैट्रो का कभी लोकारपड़ हुआ है साथ योई इसी गती से देश भर के अनेक शेहरों में ट्रांसपोर्ट के आधुरिक सिविदाओं का निर्मान किया जा रहा है अब तो एक कदम आगे बढ़ते हुए टिकार्ट और एक्सेस के सिस्टिम को भी इंटिग्रेट किया रहा है वन नेशन वन कार्ड जैसे अत्यंत आधुरिक भवस्ता आज भारत में लागू हो चुकी है कॉमन मोबिलिटी कार्ड की मदद से आप देश के किसी भी मैट्रो में किसी भी बियार्टी में पार्किंग में टोल में एक्सेस कर सकते हैं डिजिटल लेंदन कर सकते हैं ये भी हम सभी के लिए गर्व की बात है कि भारत में विश्चित हुई ये तकनिक दुनिया के बहुत कम देशों के पास है साथियों देश के गरीब की मद्यमबर का जिवन आसान बनाने उसकी दिक्कते कम हो उनकी इज अब लिविन बड़े इसका हमारी सरकार लगातार प्रयास कर रही है सबका साथ सबका विकास के मंत्र के साथ हम देश के हर किस्से, देश के हर व्यक्ति, हर वर्थ तक विकास के लाब पहुँचाने में जूटे है हमारे विकास का अनास्ता दो पट्रियों पर चल रहा है एक तरफ हम देश के इंफास्टर को मजबूत कर रहे है वहीं दूसरी तरफ हम सामान मानवी को सीधी मदद पहुंचाने में जुटे है भाई और बहनों हाल मैं ही किसानों और मद्दूरों के लिए डेश की दो सबसे बड़ी होजनाओं की शरुवात की गई है सरकार किसानों के लिए पी-एम किसान सम्मान निदी और मद्दूर भाईयो बहनों के लिए पी-एम सरम योगी मांदन योजना लेकर आई है इन दोनों योजनाओं के लाभार्तियों को थोड़ी देर पहले सडिपकेट दिये गए है देश बरके लगबग बारा करोर किसान परिवारों जिनके पास पांच एकर से कम जमीन है उन्हें प्रधानमंत्री किसान सम्मान निदी का लाभ मिला शुरू हो चुका है अब तक देश के दो करोर से जादा किसानों को पहली किस्त मिल चुकी है जिसमे यूपी के भी लाखों किसान सामिल है जो बाकी किसान है उनके बैंक खाते में भी पैसा जमा करेने की प्रक्रियाद चल रही है सोचिए साथियों कोई पिचोलिया नहीं कोई मलाई खाने वाला नहीं इस तरह साल भर में लाग भर पच्चतर हजार करोड रुपिये सीधे किसानों के खाते में जमा किये जा रहे हैं भाई और बहनों पी-एम स्रम मांदन योजना के तहर असंगडि छेत्र के लगवग 42 करोड साथियों को 60 वर्ष की आउग के बाद हर महिने कम से कम 3,000 रुपिया नियमित पैंशन मिले ऐसी योजना देश में पहली बार आई है देश भर के वो सभी कामगार जो गरों में काम कर रहे हैं कचरा उठाने का काम करते हैं कबार से आजीविका कमाते हैं कपड़े दोने का काम करते हैं गाड़ी चलाते हैं लेजर का काम से जुड़े हैं खेत में मजजूरी करते हैं सडकों या घरों के निर्मार में जुटे हैं रेड़ी ठेले चलाते हैं बुनकर है रिक्षा चलाते हैं ऐसे अनेक कामों से जुड़े सबी कामगार सातियों को हमारी सरकार ने बुढ़ा पेका सहारा दिया है गाजियाबाद और दिल्ली अंसियार बैतों ऐसे लाखो परिवार हैं जो इस तरह अपनी आजीविका कमार है ऐसे स्रमिक साति जिनकी उम्रा अठारा से चालिस वर्थ तक की है और जिनकी मासिक कमाई पंदरा हजार रुपिया आ इससे कम है तो वह इससे जुड़ सकते हैं हर महीने सिर्फ 55 रुपिय से लेकर के 200 रुपिय तक के मामली आउसदान पर आप इससे जुड़ सकते हैं और जितना आउसदान स्रमिक साति देंगे उतनी ही रकम मोधी सरकार पेंशन खाते में जमा कराएगी हर थमया इतना ही नहीं ये सुविदा लेने के लिए सिर्फ आधार नंबर और जंदर्मान देंख खाते की ज़रुत पड़ेगी नद्दी की कॉमन सर्विस सेंटर पर जाकर योजना से जुड़ा जा सकता है और जो खर्च आएगा उसको भी केंदर सरकार वहन करेगी साथियों हमारी सरकार ने उन लोगों के बारे में भी सोचा है जिनको पहले की सरकारों ने अपने भाग्ये पर भरोसे पर छोड़ दिया था आज गरीब को अच्छा पका घर दिया जा रहा है मद्यमबर के घर के सपने को भी ब्याज में छुट दे करके पुरा किया जा रहा है मद्यमबर के साथियों के हाथ में जादा पैसा बचे इसके लिए पांच लाख रुपिय तक की कर योगियाई को इंकम टेस्क के दाइरे से बाहर किया गया है इस तरह के अनेक काम जिनको आज तक की सरकारे नामुम्किन मानती रही लेकिन मोदी है तो मुम्किन है इसी तरह लगबग पचास करोर गरीबों को पांच लाख रुपिय तक मुप्त इलाज भी पहले नामुम्किन लगता था लेकिन मोदी है तो मुम्किन है नामुम्किन को मुम्किन बना कि ने किये शक्ति मोधी को अगर मिली है तो इसके पीछे आप सभी मेरे प्यारे भाईयो बेनो 130 करोर दे सवासी हो ये शक्ति यूही नहीं बड़ी रहे इसी भी सवास के साथ मैं फिर से आप सभी को इन सुविदाओं के लिए बहुत बहुत बधाई देता हूँ भाईयो बेनो आज जब मैं गाजियाबाद में आया हूँ मैं आप लोगों से कुछ सवाल पूछना चाहता हूँ कि आप जवाब देंगे आप जवाब देंगे 26 ग्यारा को मुंपई में जब आतंकबादियों ने हमला किया अनेक लोग मारे गए क्या दिल्ली में बैठी वी उस समय की सरकार ने कोई कदम उठाना चाहिए था के नहीं चाहिए था उन्होंने पाकिस्तान का जवाब मागना चाहिए था के नहीं उन्होंने कुछ किया था कुछ किया था हाथ पे हाथ लगा कर बैठे रहे चेक नहीं क्या ये हिंदुस्तान के नागरीकों के साथ अन्याय है के नहीं ऐसे लोगों को जवाब देना चेक नहीं देना चाहिए उसके बाद मुंबई में ट्रेनों में कूकर में बम डाल करके बम फोड़े गए सैकलों लोग मारे गए दिल्ली में बैटी हुई रिमोट सरकार में कुछ किया था क्या कुछ किया था क्या देश में हर बार कभी दिल्ली में कभी अयोध्या में कभी हैद्राबाद में कभी गुजरात में कभी मुंबई में आतंगबादी कट्गाए होती रहती थी दिल्ली सरकार सोती थी कर नहीं सोती थी दिल्ली सरकार गुनेगार ठीक नहीं थी उन्होंने काम करना चाहिए तक नहीं करना चाहिए था उन्होंने अपनी जिम्मेवारी निभाई थी अपनी जिम्मेवारी निभाई थी आप मुझे पताए जबात अंगवादियों ने जब हातंग बादियों ने पुलवामा में हमारे चालिस जवानों को मार दिया क्या मोदी को भी चुप रहना चाहिए था मोदी को सोजाना चाहिए था मोदी को भी क्या करे हम देख लेंगे हम समझेंगे है री करके चुप रहना चाहिए क्या अगर पुरानी सरकार जैसा करना है तो आपने मुझे चुन करके बिठाया क्यों है मैं उनके जैसा करूँ आपको मंजूर है उन्होंने जो किया मैं करूँ मंजूर है मुझे देश की अपेक्षा के अनुसार काम करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए आप मुझे बताइए क्या हर हिंदुस्तानी पाकिस्तान को सबग सिखाना चाहता है कि नहीं चाहता है क्या हर हिंदुस्तानी आतंगबाद को आतंगबादियों की बासा में जवाब देना चाहता अगर नहीं चाहता है क्या आतंगबाद को उखार फ्यांग देना चाहिए क्या इसके लिए मोदी ने हिम्मत से आगे बढ़ना चाहिए आपके असिरवाद है क्या आगे भी लडाई होता आपके असिरवाद है आज चिवाद को खतम करने के लिए कदम उठाने पड़े आपके असिरवाद है भाई यो भेनो आज जो हमारे विरोधी दल के लोग सपा हो बसपा हो कॉंगरेज हो ये हमारी सेना पर भी बरोसा करने के लिए तैयार नहीं है क्या आपको हमारी सेना पर भरोसा है हमारे एरपोर्ट पर भरोसा है हमारी सेना ने जो कहा उसको आप मानते है मानना चाहिए जो नहीं मानते हैं उनका क्या करे जो सेना को भी जूट बोलते हैं उनका क्या करे भावियों बेनों आप मुझे बताईए अगर आप कुछ करें आप कुछ ऐसी चीच कर दें ऐसी गलती कर दें ऐसा कुछ बुरा कर दें और उसको पूरा पाकिस्तान तालिया बजाएं तो आपको अच्छा लगेगा क्या आपको दूख होगा कि नहीं होगा आपकी गलती का पस्चाताब होगा कि नहीं होगा आप कभी ऐसा करेंगे जिससे पाकिस्तान में तालिया बजे ऐसा करेंगे यह हमारे देश के कुछ दल उसके कुछ नेता पिछले दस दिन से लगे हैं सबसे पहले आपको मालूम होगा जब हमारे एर स्ट्राइक हुआ यह यह लोगों को पहचानो इनको देश की चिंता नहीं है उनको अपनी जेल जाने से बचने के लिए दिल्ली सरकार पर कबजा करने का इरादा है जब सर्जिकल स्ट्राइक हुआ इनी लोगों ने सवाल उठाये थे कि नहीं उठाये थे सेना को अपनित किया थक नहीं किया था अब सारी चीजे दिरे दिरे बार आई तो उनकी बोलती बंद हो गए कि नहीं हो गए चुप हो गए कि नहीं हो गए अभी एर स्ट्राइक हुआ है आपने देखा होगा एर स्ट्राइक होने के बाद बारत सरकार तो चुप बैठी थी हम तो कुछ नहीं बोले थे और एर स्ट्राइक करने के बाद हम सोय नहीं थे यह चौकेदार जाग रहा था हमने इतना बड़ा पराकरम किया उसके बावजुद भी हम चूप थे हमने क्रेडिट लेने की कोशिद नहीं की सबसे पहले पांच बजे ट्वीट करके रोने का काम पाकिस्तान ने शुरू किया था हमने यह पराकरम किया है यह सबसे पहले पाकिस्तान ने बताया था अब मुझे बताईए क्या पाकिस्तान मुरक है क्या जो यह कहेगा क्या मुझे मारा मुझे मारा मुझे मारा वो मुरक है क्या यह हमारे लोग पूछ रहे अरे मारा है तो सबूत दो मारा है तो सबूत दो विरोधी दल कान खुल के सुनरो मेरा सबूत ये 130 करोड हिंदुस्तान वाजियों का विश्वास है वही मेरा सबसे बड़ा सबूत है महरबानी करके महरबानी करके पाकिस्तान को खुश करने वाले खेल बंद करो भाईयों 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 हमारे वीर जमानों के लिए मैं आप सबसे आगरा करता हूँ वीर जमानों के सम्मान के लिए अगर आपके पांद मोबाईल फोन है तो उसकी flashlight चालू करके पूरे वीर जवानों का गवरों कीजिए और जिनको दिखता नहीं है उनको ज़गा रोशनी दिखाईए आपके पास mobile phone है तो flash चालू कीजिए हर एके mobile की flash चलनी चाहिए हर किसी के mobile की flash चलनी चाहिए हरे के मोबाइल के प्लाज चल ली चाहिए मैं कहुनगा भारत के विरो आप गोलिए जिन्दाबाद बारत के विरो भारत माता की बंदे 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 आज का दिन घाजियाबाद के लिए नई उम्मीद लेकर आया है माननिय प्रधानमंत्री श्री नरेंदर मोदी जी ने आज यहां बहुत सी परियोजनाओं का उद्गाटन किया